नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं प्रिया हाजिरूं हमारा खास प्रोग्राम सियासी दंगल लेकर जबसे अफगानिस्तान में तालिबानी आतंकियों ने कबजा किया है तब से लगातार मानवा अधिकारों के उल्लंगन के मामले सामने आ रहे हैं लेकिन एक बड़ा बदलाव जरूर देखने को मिल रहा है अब अफगानिस्तान नागरिकों ने जिसमें की महिलाई भी शामिल हैं उन्होंने तालिबान का विरोत करना खुल कर शुरू कर दिया है अफगानिस्तान के स्वतंतरता दिवस के मौके पर तालिबान के जंडों क फार दिया गया है वहीं अफगानिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए गये दूसरी तरफ अब संयुक्त रास्ट्र संग ने मामले की गंभीरता को समझना शुरू कर दिया है यूरोपी संग समेट दुनिया के कई देशों ने तालिबान को मानिता देने से साफ इंका कर दिया है भारत में भी तालिबान को लेकर उच इस तरिये बैठके की जा रही है सभी देशों का पहला मिशन अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से सुरक्षित वापस लाना है देखिए हमारी यह रिपॉर्ट अफगानिस्तान पर तालिबान के कबजे के बाद वहां के हालात तेजी से बदल रहे हैं इस बीच दहशत में वहां के लोगों में आकरोश पूटने लगा है उसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन का दाइरा बढ़ रहा है और लोग खुल कर तालिबान को चुनावती दे र पर राजधानी काबूल समेत कई शहरों में लोग राश्य ध्वज लेकर तालिबान के खिलाफ बाहर निकले उसके खिलाफ प्रदर्शन किये और कुछ जगों पर तालिबानी जंडे को फाल कर फेक दिया इस दौरान तालिबान आतंकियों की गोलिबारी में कई लोगों की मौत होने की भी खबर है अफगानिस्तान ने पैदा हुए गंबीर संकट को लेकर नाटो ने आपात कालीन बैठक बुलाई है इस एहम बैठक में वहां के हालात को लेकर विचार होगा वहीं नाटो के महासचिव जेन्स इस्टोल टेनबर्ग ने तीस देशों के सैन निकट बंधन के विदेश मंत्रियों की होने वाली आपात कालीन बैठक की अध्यक्षता करेंगे जिसमें अफगानिस्तान पर मुख्यूरूप से चर्चा होगी इस्टोल टेनबर्ग ने त्वीच किया कि अफगानिस्तान पर अपने साजारों के वह समनवाई जारी रखने के लिए उन्होंने वीडियो कॉन्फरेंस के जरी आपात कालीन मीटिंग बुलाई है इस टोल टेनबर्ग ने पस्चिम समर्थ सुरक्षाबलों की तेजी से कोई हार के लिए अफगानिस्तान के नेतरत को जिम्मेदार ठैराया था लेकिन उन्होंने सुईकार किया कि नाटो को भी अपने सेन फशेक्षान कारकरम की खानियों को दूर करना चाहिए एक अमेरिकी अधिकारी ने बताया कि अमेरिका ने 14 अगस से 7,000 लोगों को एरलिफ्ट किया है और जुलाई की अंत से 12,000 लोगों को निकाला है अमेरिकी प्रवक्ता निड़ प्राइस ने कहा कि कागुल हवाई अड़े के आसपास 52 अमेरिकी सैनिक जमीर पर तैनात है आगे नेट प्राइस ने कहा कि हम अफगानिस्तान में जमीनी स्थिती से वाकिफ हैं पिछले 24 घंटे की बीतर 2000 से अधिकी आत्री सुरक्षित इस अधानों पर पहुंचे है अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने वादा किया है कि वो उन 22,000 अफगानों को अफगानिस्तान से सुरक्षित एयरलिफ्ट करेंगे जो खत्रा उठा कर अब तक अमेरिकी सरकार की मदद करतेया है इन में से बहुत से अफगान नागरेक तालिबान रुकाफ्टों के कारण प्रांतों में ही फसे हैं और अभी भी काबों तक नहीं पहुच पाए हैं शीलंका के पूर प्रधान मंतरी रानिल विक्रम सिंगे ने अफगानिस्तान में तालिबान के शासन को मानिता देने के खिलाफ सरकार को आगा किया है और काबुल के साथ सम्बंद तोड़ने की वकालत करते हुए कहा कि किसी को पुनरविचार करना चाहिए कि क्या देश को आतंकवाद को फिर से सुर उठाने में मदद करने वाली पार्टी के रूप में आगे बढ़ना चाहिए बता दें अमेरिकी फौजों के अफगानिस्तान छोड़ते ही तालिबान ने राजधानी काबल समेथ पूरे अफगानिस्तान पर कबजा कर लिया है अफगानिस्तानी राश्पती पहले ही मुल्क छोड़ चुके हैं वही आर्मी और मलीशिया कमांडर देश छोड़कर भाग रहे हैं सड़कों से लेकर राश्पती भावन तक तालिबानियों के कबजे में आ चुका है जिसके बाद पूरा विश्व महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंतित नजार आ रहा है काबूल एयरपोल्ड पर देश छोड़ने वालों की भीड जमा है अमेरिका ने अपने 6000 सेनिक काबूल एयरपोल्ड की सुरक्षा में लागा रखे भारत की बात की जाए तो पियम मोदी ने वरिष्ट मंत्रियों और राष्ट्रियस और अख्षा सलाकार के साथ दो बार CCS की बैठक की पियम मोदी ने अफगानिस्तान वे फसे भारतियों को सुरक्षत निकालने के आदेश दे रखे हैं बड़ी बात ये है कि जहां चीन पाकिस्तान समेट रूस जैसे देश तालिबान का समर्थन कर रहे हैं वहीं यूरों की असंग और पश्चिमी देशों ने तालिबान को मानता देने से साफ इनकार कर दिया है अफगानिस्तान में तालिबान के कबज एक बात पूरी दुनिया सोचे पड़ गई है कि आफगान नगर को और वैश्वेक सुरक्षा को लेकर क्या कदम उठाए जाएं लेकिन एक बात ता है कि जब से तालिबान का कबजा हुआ है तब से वहाँ की सुरक्षा और वैश्वेक सुरक्षा को लेकर कई देशों ने चिंता जाहिर करती है उन देशों में भारत और रेशिया प्रांग के कई देश शामिल है डेस्क रिपोर्ट प्राइम टीवी उत्तर प्रदेश में अगले साल विधान सभाद चुनाओ है और इसको लेकर बीजेपी ने अपनी तैयारियां तेज कर दी है चुनाओ से लगभग 6 महीने पहले योगी सरकार मंत्री मंडल विस्तार करने जा जिसमें उन नेताओं को शामिल किया जाएगा जो या तो दूसरे दल छोड़ कर बीजेपी के साथ आए हैं या फिर वो जो बीजेपी के सहियोगी हैं और कुछ दिनों से नराज चल रहे हैं संजन निशाद का नाम सबसे आगे चल रहा है जो मच्छुआ समुदाए के नेता हैं और बीजेपी के बड़े नेताओं से लगातार संपर्क कर अपनी मांगे रख रहे हैं आपको बता दें चार नेताओं को MLC बना कर मंत्री मंडल में जगह दी जा सकती है बीजेपी संजन निशाद को शामिल कर आती पिछड़ा वर्ग के वोट बैंक के सहारे 2022 में अपनी नईया पार लगाना चाहती है देखिए हमारी ये रिपोर्ट उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधान सबत चुनाव से पहले योगी सरकार अपने मंत्री मंडल में विस्तार और पिरबदल का कदम उठा रही है बीजेपी के रास्ट्री अध्यक्ष, जेपी नडडा, केंद्रिय ग्रह मंत्री, अमित्षा और वियल संतोष से दिल्ली में मुख्य मंत्री योग्यादितिनाथ, प्रदेश अध्यक्ष सतंतर देव सिंग और प्रदेश महा मंत्री संगठन सुनील बंसल की मुलागात के ब मंत्री मंडल विस्तार के साथ ही MLC मनोनयन की प्रक्रिया भी रुकी है। तलाशने में जुढ गई है। अब दिल्ली से लोट कर किसी भी दिन काबिनेट विस्तार और MLC के नामों की घोशना हो सकती है। MLC के लिए जिन चार लोगों की दावेदारी सबसे मजबूत मानी जा रही है उसमें निशाद पाठी के संजय निशाद, जितिन प्रसाद, लक्षमी कांत बाचपे और अती पिछडी जाती से एक नाम हो सकता है। इस तरहे बीजेपी, यूपी में पिछडों और व्रामणों को साधने की रणी ती अपना सकती है। संजय निशाद, मल्सी और मंत्री बनने के लिए लगातार दवाब बना रही है। इसके अलावा संजय निशाद, यूपी में मल्ला समुदाई के आरक्षन की मांग भी उठा रही है। माना जा रहा है कि भाजपा प्रदेश और रास्ट्रियन ने त्रत्व की इस एहम मुलाकात में निशाद समुदाई आरक्षन के मुद्दे पर भी चर्चा हुई। केंद्र सरकार से राजियों को मिले अधिकार के तहट प्रदेश की कुछ सामान्य वर्ग में शामिल जातियों को पिछडे में शामिल किया जा सकता है। और सत्रा अती पिछडों को अनुसूचे जाती वर्ग में शामिल करने प्रक्रिया पहले से संभावित है ऐसे में योगी सरकार यूपी चुनाव से पहले निशादों के आरक्षन का ताव भी चल सकती है बतादे की लगतार सत्ता पक्ष और विपक्ष जाती गत राजनीती के मुद्द उठा रही है पहले सपा वस्पा का ब्रामर सम्मेलन और बीजेपी का अमवेजकर प्रेम ये दिखा चुका है कि राजनेतिक दल विकास के मुद्दे के अलावा जाती गत मुद्दों पर भी जादा ध्रान दे रहे हैं इसकी बान की तब से जादा देखने को मिली जबसे केंदर सरकार ने संसद में OBC बिल को हरी जंडी दिखाई तब ही से यूपी में बीजेपी की 2022 को लेकर उम्मीद जाग गई है बीजेपी ये बात अच्छे से समझ गई है कि सवन के साथ पिछड़ा और अती पिछड़ा वर्ग का वोट उसे मिल जाए तो बीजेपी की नईया आसानी से पार हो सकती है यूपी में निशादों का बड़ा वोट पैंक है जिसके नेता अपने लिए सुरक्षित दल की तलाश में पिछले लंबे समय से भटक रही है लेकिन अब बीजेपी के साथ उनको अपना भविश्य नजर आ रहा है बस इसी के चलते निशाद पार्टी के अध्यक्षिव संजन निशाद लगातार वीजेपी के बड़े निताओं से मुलाकात कर रही है अब जाकर ये बात साफ हो चली है कि वीजेपी ने संजन निशाद की मुराद सुन ली और संजन इशाद को मंत्री मंडल में शामिल करने की तैयारियां भी तेज कर दी मंत्री बनने के बाद 2022 के लिए संजन इशाद बीज़ेपी के पक्ष में मचुआ समुदाई का वोट जुटाने में जुट जाएंगे यूपी में मचुआ समुदाई का बड़ा वोट बैंक है अगर आधा वोट बैंक भी बीज़ेपी के पक्ष में आ जाता है तो कई सीटों पर बीज़ेपी एक तरफा जीत हासिल कर सकती है डेस्ट रपोर्ट प्राइम टीवी उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्रे योग्या दितनाथ लगातार विपक्ष पर हमलावर है योग्या दितनाथ ये बात जानते हैं कि विपक्ष की एक भी गलती को माफ करना 2022 में बीज़ेपी को नुकसान पहुचा सकता है सीम योग्या दितनाथ ने अपने चिर परिचित अंदाज में तालिबान का समर्थन करने वालों पर जम कर हमला बोला है आपको बता दे सीम योगी ने सदन में अपने संबोधन के दौरान जहां तालिबान का समर्थन करने वालों पर हमला बोला वहीं माफियाओं के खिलाफ की गई कारवाई में जो जमीन खाली हुई है उसे घरीबों में आवंटित करने का वादा भी किया है सीम योगी ने एक तीर से दो निशाने लगाने का काम किया है एक तरफ सपा सांसत डौक्टर शफिकुर रह्मान बर्क के तालिबानी समर्थन में दिये गए बयान पर नाराजगी जताई तो वहीं माफियाओं के खिलाफ किये गए कामों पर अपनी पीठ भी थपता पाई देखिए हमारी ये रिपॉर्ट प्रदेश के मुखमंतरी योगी आदे तनाथ ने तालिबान का समर्थन करने वाले लोगो पर तीका हमला किया है उन्होंने कहा कि जो लोग तालिबान का समर्थन कर रहे हैं उन्हें वहां की और चो और बच्चों के बारे में सोचना चाहिए विधान सबासत्र के दौरान सधन को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि पिछले साड़े चार सालों में प्रदेश की कानून व्यवस्था में सुधार हुआ है माफियाओं की संपत्ती जबत ही नहीं की गई बलकी ध्वस्त भी की गई है अब इन संपत्तियों पर गरीबों के लिए आवास का निर्माल किया जाएगा मुख्यमंत्री योगी आदितनाद ने कहा कि प्रदेश पर्रेटन को बढ़ावा देने के लिए ब्रज का शिवाय उध्या चेत्र का विकास किया जा रहा है पहले भगवान रामकृष्णों महादेव का नाम लेना संप्रदाइक माना जाता था पर अब खुद को रामभक्त साबित करने की होड़ लगी हुई है इन माफिया और अप्राधियों को सिर में ढो करके हमारी सरकार नहीं चली है इन माफियाओं को ढोने वाले लोग प्रदेश के वोरे प्रसेप्शन को खराती है यह हमारी जीत है पहले भी कुम्ब का भव्यायोजन हो सकता था पर सरकारे डरती थी कि कुम्ब के लिए कुछ कर देंगे तो टोपी लगा कर मुबारक बाद नहीं दे पाएंगे मुखमंत्री योगी ने एक हजार योगी युवाओं को लैप्टाव वा टैब देने के साथ ही तीन प्रतियोगी परिक्शाओं में शामिल होने वाले परिक्शार्तियों को भथ्ता देने की घोशना की है उन्होंने प्रदेश के सभी सरकारी करमचारियों वा पेंशनर्स को एक जुलाई से 28 प्रतिशत की बढ़ोत्री के साथ मेंगाई भथ्ता देने की घोशना की है मुख्यमंत्री योगी ने प्रदेश के विकास की चर्चा करते हुए कहा कि यूपी सरकार का बजट पिछले पांच साल में दो गुना हो गया है 24 करोन की आबादी वाले प्रदेश में ठाई लाग का बजट उट के मुँ में जीरा साबित होता था यही कारण था कि प्रदेश अर्थोयस्था में पिछला हुआ था लेकिन अब यूपी निवेश के लिए सबसे अच्छे प्रदेशों में शामिल है प्रदेश में पिछले साले चार साल में दो करोन 94 लाख लोगों को विद्यूत कनेक्शन दिया गया उन्होंने कहा कि यूपी में कोरोना के दोरान सबसे अच्छा कार किया गया प्रदेश में कोरोना की मिलत्यूदर सबसे कम वा रिकवरी रेट सबसे ज्यादा है कोरोना काल में प्रदेश के 15 करोन लोगों को मुफ्त अनाज उपलब्द कराया गया है योगी ने बताया कि गरीबों को राशन देने के लिए 15-25 किलो वाले बैग को प्लप्त कराए गए हैं। उनकी कीमत 45-45 रुपए है। मुकमंतरी योगी ने कहा कि प्रदेश में सरवाधिक बेरोजगारी के आरोपों का खंडन करते हुए हमारी सरकार ने 4 लाग से ज्यादा सरकारी नौकरिया दी हैं। अकेले शिक्षा विभाग में माध्मिक उच्वा तकनीकी शिक्षा में डेड़ लाग शिक्षकों की भरती की गई है। भत्ते में बढ़ोत्री की। योगी सरकार ये बात चानती है कि इस समय जन्ता को सीधा लाब देने से वोट खेसक कर बीजेपी के पास आ जाएगा। बीजेपी सरकार जहां जातिकत मुद्दो को उठाकर जातिय समी करण साधने में जुटी है तो वहीं विकासी ओजनाओ को धरातल पर लाकर सरकार बनाने की जो बची कुछी कसर है उसको भी पूरा करने की कोशिशों में लगी हुई है। योगी सरकार की बड़ी उपलब्दियों में से एक माफिया राच का अंत हैं जिसका वो पूरा फाइदा 2022 चुनाओं में लेना चाहती है। अब हुआ का भी अमरीका ने खब्द का रखा पहले रशा में था पर जगा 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 उनका भी खब्दा वो भी आजाद रहना चाहते हैं अपने देश को आजाद कराना चाहते हैं तो उनका परसनल मामला है इसमें क्या दखन देंगे। काबल के सदार्ती महल में वो दाखिल हुए और उनके दाखले का जो अंदाज सारी दुनिया ने देखा उसमें कहीं भी कोई गरूर, कोई तकब्र, कोई घमंड, कोई बड़े बोल नहीं नजर आये, नजर आया तो ये कि वो नोजवान काबल की सरजमीन को चूम रहे हैं। आपको योगी आधितनात ने निशाने पर लिया है, और यही खासियत योगी आधितनात को बाकी नेताओं से अलग बनाती है। देस्क रिपोर्ट प्राइम टीवी आधिया और अपराधियों को सिर में ढो करके हमारी सरकार में चली है। तो फिलाल आज सियासी दंगल में इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ तब तक आप देखते रहें प्राइम टीवी। प्राइम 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 टीवी।